नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने नेचल गाडन से कुछ पराकरतिक सब्जियां और कुछ फलो की हर्वेस्टिंग करेंगे तो सबसे पहले हम इस गोबी की हर्वेस्टिंग करेंगे और यह गोबी हमने बिल्कुल ही पराकरतिक तरीके से उगाई हुई हैं इनके अंदर किसी भी तरह का केमिकल या पेश्टि साइड का परियोग नहीं किया है यह हमने गोबी की हर्वेस्टिंग कर ली है इनके साइड के पत्तों को काट कर हम बैड के बराबर में बनी हुई नाली में डाल देते हैं ताकि यह कुछ समय के बाद गल सड़कर प्राकरतिक खादकारू ले सके और यह देखिए यह है प्राकरतिक गोबी कुछ बेरों की भी हर्वेस्टिंग कर लेते हैं नेच्रल गार्डनिंग करने का यह फाइदा होता है कि कुछ फन और सब्जियां हमें खाने के लिए मिल जाती हैं और कुछ अक्सियों और कीट पतंगों को भी मिल जाती हैं इस बेर के पोदे पर बहुत ही ज्यादा दोते आते हैं और वह ज्यादातर फलों को खाते हैं हम अपने नेच्रल गार्डनिंग में किसी भी जीव जनतु को नुक्सान नहीं पहुचाते बलकि एक ऐसा एकोसिस्टम त्यार करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि हमें किसी भी जीव को कश्म न पूचाना पड़े यह देखिए गुच्छों में बेर लगे हुए हैं यह हमने बेरों की हार्वेस्टिंग कर ली है यह बेर खाने में बहुत ही मिठे होते हैं लेजिए यह हैं हमारी आज की हार्वेस्टिंग आज हमने प्रे नेचरल कार्डन से एक गोबी की हार्वेस्टिंग की है और मिठे बेरों की हार्वेस्टिंग की है अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थेंक्यू